नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूटूब चैनल एस्कलेपियस आयरुवेदा में दोस्तों आज के सिसन में हम बात करेंगे एस्कलेपियस विलनेस प्राइवेट लिम्टेड कमपनी के थाई डॉक प्रोड़क्ट के बारे में इस वीडियो के मैध्यम से आज के सिसन में हम बताएंगे आपको थाई राइड क्या होता है क्यों और कैसे तथा इसके बढ़ जाने से क्या परसानी होती है इसके क्या लक्षण है थाई डॉक प्रोड़क्ट क्या है इसके इंग्रिडेंट्स और इसे इस्तेमाल करने की बिध खरते हैं उनका कारे करती है जदी यह सही से कारे न करे तो हमें बहुत सारी परशानियों का सामना करपना पड़ सकता है अब बात करते हैं यह यह क्यों और कैसे होती है थाइराइड एक तरह की गले से संबंदित बीमारी है जो की आयोडीन की कमी के चलते भी होती है थाइराइड गंत्री पर गांट बंजने कारण भी हर्मोन का इसराव अधिक मात्रा में होने लगता है के चलते हैं प्रेग्नयंसि के दोरान महिलाओं के शरीण में अचानप होने वाले हर्मोनल चेंजेश के कारण भी थाइराइड की समस्या काफि बढ़ जातना है तो अधिक तनाव गरस्ट रहने के कारण भी हर्मोनल डिसबेलैंस होता है जिससे थाइराइड की समस्या का सामना करना पड़ सकता है लो बीपी और हाइ बीपी के कारण भी थाइराइड की समस्या का सामना करना पड़ सकता है तो आईए दोस्तों इस वीडियो के माद हम से हम जानेंगे कि थरेडT इदे बढ़ जाता है तो उसकी क्या लक्षण है यदी लक्षणों की बात करें तो हमारे शरीर में थरेड बढ़ जाने के कारण हमारे शरीर का वजन अचानक बढ़ने लगता है शरीर की तुचा भी सुखने लगती है और हमेशा हमेशा कबज की सिकायत भी बनी रहती है अत्यधिक तनाव में भी हम उस दौरान रहते हैं हमारे बालों का अधिक गिरना, शरीर में काफी आलस बना जाना हमारे हाथ पर ठंडे रहना हमारे शरीर का सारिक विकाश और मांसिक विकाश सही ढंग से नहोना यह सब Thyride के ही लक्षण है अब हमबात करते हैं दोस्तों Asclepius Wellness Private Limited Company के Product Thyodoc के बारे में यह क्या है तो Asclepius Wellness Private Limited Company के दुभारा बनाएगी एक यह Liquid Form का Product है जोकि एक आयरुवेदिक उत्पाद है जिसमें विभीन प्रकार के औशदियों से इसे मिला कर बनाया गया है यदि इन औशदियों के बारे में हम देखें तो इन औशदियों का इस्तमाल अधिकांस्ता थायराइड के समस्चा में काफी कारगर होता है तो आएए देखते हैं थायर डॉक प्रोडक्ट में कौन-कौन से इन ग्रीडेंट से इसे मिला कर बनाया गया है तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके इन ग्रीडेंट की तो इसमें एलो वेरा का जूस मिलाया गया है अस्वगंधा है अस्वगंधा का एक्ष्टेक्ट है ब्रामी का एक्ष्टेक्ट है अलसी का एक्ष्टेक्ट है जिंजर का एक्ष्टेक्ट है धनिया का एक्ष्टेक्ट है जीरा है और अजवाईन का एक्ष्टेक्ट है अब हम बात करेंगे इस प्रोडक्त के इस्तमाल करने की बिदी और इस्तमाल करते समय क्या-क्या सावधानिय बरतनी है तो सबसे पहले बोतल खुलने के एक महिने के अंदर में इस प्रोडक्त को इस्तमाल कर लेना है इसे दिन में दो बार 25 से 30 अमल खाना खाने के बाद लेना है इस प्रोड़क्ट को इस्तिमाल करते समय चिक्षक से अवज से परामर्स ले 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 और तथा इसे तीन महीने तक जरूर से बन करें इसके इस्तिमाल के दोरान आपको तीन से चार लीटर पानी जरूर पीना है तथा ज्यादा खटे पदार्थ यह तीके पदार्थ का इस्तिमाल नहीं करना है प्रोडक को इस्तमाल करते समय उससे अच्छी तरस सेख कर लेना है और इस्तमाल करने के बाद बोतल को ठंडे और सुखे स्थान पर जरूर रखना है इसे डिरेक्ट सनलाइट से भी बचा कर रखना है और एक और ज़री बात प्रोड़क को ख़त्से समय यह अवश्य जांच लें और परक लें कि प्रोड़क टूटा-फूटा और उसमें लिकेज नहों इस बात की खास तोर पे आप ध्यान दे तो आई होप दोस्तों आप कोई जनकारी अच्छी लगी होगी मिलते हैं इसी तरह की जनकारी के साथ नए वीडियो में धन्यवाद